नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। किसानों के कृषि कानून को लेकर एक बार फिर से बहुत अहम खबर आ रही है। किसानों के विरोध और सरकार के बीच फंस चुका है कृषि कानून। जानेंगे कि पर्दे के पीछे आखिर कहानी चल क्या रही है। किसानों और केंद्र सरकार के बीच जारी गतिरोध थमता हुआ नहीं दिख रहा है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट की सलाह के बाद समाधान की उम्मीद रखी जा रही है, लेकिन अभी भी कोई पक्ष अपनी बात से पीछे हटता नहीं दिख रहा है। केंद्र सरकार का मानना है कि इन तीनों कृषि सुधार कानूनों से बिचौलिए खत्म होंगे और किसानों की आय में इजाफा होगा। किसान इस बात पर अड़े हैं कि सरकार इनके जरिए कृषि को दी जा रही मदद सैड पिंड छुड़ाना चाह रही है। इससे बिचौलियों की जगह ज्यादा ताकतवर कॉरपोरेट घराने के आने का भी खतरा है। यह तो तय है कि इन तीनों कृषि सुधार कानूनों से बाजार की ताकतों और निजी क्षेत्र की भूमिका कहीं ज्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि इससे कॉन्ट्रैक्ट खेती को मिलेगी, खाद्य सामग्री को कहीं भी बेचने या फिर भंडारण करने की भी इससे सहूलियत दी जाएगी। ऐसे में कुछ अहम बिंदु इन कानूनों की अहमियत पर प्रकाश डालते हैं। गरीबों में वितरित करने के लिए अनाजों की खरीद प्रक्रिया में सरकार के आने की जड़ें आज़ादी के बाद की हैं, जब देश में पर्याप्त खाद्यान्न नहीं होता था। हरित क्रांति के बाद ज़्यादातर पैदावार वाली फसलों का इस्तेमाल सफल इसलिए हुआ क्योंकि सरकारों ने इनपुट लागत पर सब्सिडी के साथ उपज के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य देना तय किया। तभी कई विशेषज्ञ मानते हैं कि अब हमें इस तरह की सहूलियत नहीं देनी चाहिए। साथ ही जरूरत से ज़्यादा खाद्यान्न की मौजूदगी के बावजूद अगर भारतीय संतुलित खुराक नहीं ले रहे हैं तो इसकी एक वजह महंगाई भी हो सकती है। International food policy research institute और अन्य के शोध निष्कर्ष बताते हैं कि भारत के ग्रामीण इलाकों में तिरसठ दशमलव तीन फीसदी लोग पोषित खुराक की कीमत नहीं चुका सकते हैं। इसके साथ ही समृद्ध किसान और पर्यावरण का भी इससे नाश हो रहा है। जी हाँ, पंजाब जलवायु के आधार पर धान की खेती के अनुकूल नहीं है, लेकिन एसएसपी के तहत सर्वाधिक खरीद होने के चलते वहां के किसान इस फसल की सर्वाधिक खेती करते हैं। लेकिन अब दोस्तों गवर्नमेंट इस कानून को लेने से पीछे नहीं हट रही है और गवर्नमेंट कह रही है कि ये कानून लागू रहेगा, लेकिन वहीं दोस्तों किसान लगातार विरोध कर रहे हैं। अब देखना है कि आने वाले दिनों में इस कानून पर किस तरह से गवर्नमेंट की राय आती है। तो यही था वीडियो में, वीडियो को लाइक करना, इसे और लोगों के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।